हेलो दोस्तों, welcome to my new blog. अभी बज चुके हैं सुबह के साढ़े छः और मैं आया हूँ अभी खेत में। ये मोटर चालू करनी थी बावड़ी में से, इसलिए मैं खेत में आया हूँ। और अभी मोटर चालू कर दी है, लगभग दो घंटे का पानी है बावड़ी में। अब देख सकते हैं मोटर चालू करके अभी मैं घर पे जाऊंगा और दो घंटे में लाइट ही चली जाएगी, तभी मोटर अपने आप बंद हो जाएगी। हम्म, पानी छोड़ दिया है मैंने अपने गन्ने के खेत में। अभी चलते हैं घर, उसके बाद आपको एक मैं आज एक इंटरेस्टिंग जगह दिखाने जाने वाला हूँ।
हेलो दोस्तों, अभी जा रहे हैं हम हमारे लोकेशन की ओर। हमारा लोकेशन अभी इधर से दो से ढाई किलोमीटर दूर है, पर रोड एकदम ख़राब है, कच्चा रोड है। और हम जाने वाले हैं महादेव के मंदिर में। और उधर का व्यू एकदम भारी है, बहुत ही अच्छा लगेगा उधर आपको जाके। आप देख सकते हैं कि हम अभी आए पर पूरा रोड कच्चा ही है। आगे जाके आप देखेंगे कि बहुत ही ख़राब रोड है। मेरे को इधर से दो पहाड़ दिखाई दे रहे हैं। एक पहाड़ तो साफ साफ दिखाई दे रहा है और दूसरा है वो उसके खाली झाड़ियाँ दिखाई दे रही है। हमें वो पहले वाले पहाड़ पे नहीं जाना है, उसके आगे वाले पहाड़ पे जाना है। उधर जाके उधर महादेव का मंदिर है, उधर जाएंगे अपन। अभी ऊपर नज़दीक आए पहले वाले पहाड़ पे, उधर भी एक हम अभी पहले वाले पहाड़ के पास आ गए। अभी उसको क्रॉस करके आगे आ चुके हैं। अभी देख सकते हैं रोड एकदम ख़राब है। क्या है, पूरा खड़ी खड़ी निकल आया है इधर का। और अभी अपना लोकेशन दिख रहा है अपने को, वो पहाड़ जो उस पर झाड़ी दिख रही है वो उस पहाड़ पे जाने का है। हमें हम पहले इधर आए थे तो हमें हिरन भी बहुत दिखे थे। आज दिखते हैं क्या नहीं क्या मालूम नहीं है, क्योंकि हरियाली अभी ख़त्म हो गई है। अभी जब ये हरा रहता है तभी ज़्यादा हिरन दिखते हैं इधर। अभी तो ये रोड ख़राब ख़त्म होने का आया है दिखता है मेरे को। सामने अच्छा रोड दिख रहा है, दिख रहा है।
इधर से मेरे को एक हिरन दिख रहा है। अभी हमारा मोबाइल का कैमरा है, इसलिए हम क्या उतना जूम करके आपको नहीं दिखा सकते, पर देखते हैं इसमें दिखता है क्या नहीं। मेरे को तो दिख रहा है, लेकिन आपको दिख रहा है क्या नहीं क्या मालूम नहीं है मेरे को। हाँ ये दिख रहा है। आप जरा वीडियो पॉज करके देखेंगे थोड़ा इधर तो आपको इधर दिखेगा हिरन। जूम करके देखिए। अभी ये पहाड़ पे पूरा जंगल जैसी झाड़ी है। ये बहुत बारिश के टाइम में ये बहुत अच्छा दिखता है। ये इधर लोग दूर दूर से देखने के लिए आते हैं। इतने बढ़िया हरियाली होती है इधर। अभी हमारे लोकेशन के हम बहुत ही नज़दीक आ चुके हैं। इधर से क्या सौ मीटर पे रहेंगे लोकेशन। इधर देख सकते हैं, इधर दोनों तरफ झाड़ियाँ है। ये पहाड़ पे चढ़ के भी देखेंगे हम क्या कैसा नज़ारा है उधर से। अभी हम पहुंच चुके हैं लोकेशन पे। ये दिख रहा है ना मंदिर, ये महादेव का मंदिर है। इधर हर सोमवार को बहुत भीड़ रहती है, पर ये वो अभी धूप होने के कारण आ, कम रहेंगे इंसान मेरे को लगता है। अभी हम पहुंच चुके हैं। अभी मैं मंदिर में जाके दर्शन लेके आ चुका हूँ, लेकिन मंदिर में कैमरा मोबाइल से फ़ोटो खींचने की मनाही है, इसलिए मैंने उधर का शूट नहीं किया है। अभी ये देख सकते हैं आप, ये मंदिर मंदिर का काम अंदर कंस्ट्रक्शन है, इसका एक स्लैब हो चुका है, स्लैब हो चुका है। ये देख सकते हैं आप, इधर जंगल ही जंगल है, दोनों तरफ पेड़ है। अभी हम जा रहे हैं पहाड़ के ऊपर। अभी देख सकते हैं आप कि
अभी तो रास्ता बहुत अच्छा, अभी देखो हमें चलने की आदत नहीं है तो सांसें फूल रही है इतना ऊपर चढ़ के। मेरी सांसें फूल रही है।
ये देख सकते हैं ऐसा कुछ नज़ारा है। और वो मंदिर है। अभी ये बहुत ही फ़ेमस मंदिर है इधर का। इधर अरे है, साँसें फूल गई। इधर बहुत लोग आते हैं। अभी तो थोड़ी भीड़ कम थी, पर सुबह बारह बजे तक और अभी छः बजे के बाद दस बजे तक बहुत लोग आते हैं। देख सकते हैं इधर का व्यू भी बहुत अच्छा है। अभी तो सब पत्ते झड़ चुके हैं पेड़ों के, इसलिए वो इतना अच्छा नहीं दिख रहा है। जब भी सब हरियाली हरा हरा हो जाएगा ना तो बहुत अच्छा दिख रहा है। देखा दोस्तों, आप देख चुके हैं मेरी साँसें फूल रही है। इधर उधर से नीचे से आ, मैं जल्दी जल्दी चल के आया, इसलिए जोश जोश में और साँसें फूल रही है। अभी ये देखो, ये ऐसा रोड था, तो मैं पीछे वाले कैमरे से दिखाता हूँ आपको।
हम तो बहुत ही आसान रोड से आए हैं। ये रोड था जब हम बचपन में इधर आते थे। हाँ बच ये देखो पहाड़ बहुत बड़ा है।
हम सिर्फ एक ही कोने पे बहुत ही चौड़ा राउंड है इसका। अभी हम ये इधर उधर नहीं जाएंगे, जब भी हरियाली होगी ना तब आपको सब जगह से घूम के दिखाएंगे। अभी ये देखो लगभग छः बज चुके हैं, लेकिन सूरज बहुत ही तेज धूप है अभी भी सूरज की। दोस्तों आपको ये लोकेशन कैसी लगी है कमेंट करके बताओ, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।